हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? Maurya Education में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम टेंथ स्टैंडर्ड के जो क्वेश्चन बैंक के क्वेश्चन दिए हैं इसको हम सॉल्व करने की और बताने के, समझाने की आपको कोशिश कर रहे हैं। आप बस हमारे साथ इस वीडियो पर बने रहिए और जो भी क्वेश्चन मैं यहाँ पर सॉल्व करा रहा हूँ इसको आप बार-बार प्रैक्टिस करते रहिए। प्रैक्टिस करने से आपका काम एकदम आसान हो जाएगा और आपके लिए सब क्वेश्चन एकदम ईजी लगने लगेंगे। चलिए हम क्वेश्चन नंबर देखिए, पेज नंबर फोर तक हमने कंप्लीट कर दिया है ऑलरेडी। इसका दो वीडियो अपलोड कर दिया है। अगर आपने उसको अभी नहीं तक देखा है तो जाकर हमारे प्लेलिस्ट में हमारे चैनल पर वहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू ए हम इसमें करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू ए में दिया है हमको, देखिए दो नंबर के क्वेश्चन दिए हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में देखेंगे तो two x minus three y equal to three दिया है। या समीकरण को हमको पूछा जा रहा है कि आलेख काढण्यासाठी तख्ता पूर्ण करना। हमको क्या करना है, आलेख पर बनाने के लिए एक सारणी दी गई है जिसको हमको पूर्ण करने के लिए बोला जा रहा है। ठीक है, देखिए आपको वैल्यू रखना है। अगर हम देखें तो एक्स वाई दिया है इस साइड में, क्योंकि आपने आलेख किया है, मैं यहाँ पर आपको सिर्फ समझा दे रहा हूँ। क्वेश्चन बहुत इजी है, आपको बस एक बार देखते ही समझ में आ जाएगा। Two x minus three y आप लिख लीजिए, आपको यहाँ पर वैल्यू पुट करना है। अब x की वैल्यू हमको दे के रखी है कि x इक्वल टू हमको क्या दिया है, x का मान हमको माइनस सिक्स दिया है। ठीक है, तो अगर हम x equal to minus six रखते हैं तो हमको y क्या मिलेगा, उसकी वैल्यू निकालनी है। तो x को हम रखेंगे two into minus x minus six हो जाएगा। ठीक है, minus three y equal to three. ठीक, टू को हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व आएगा और किस में होगा, वो माइनस में होगा। Minus twelve minus three y equal to three दिया है। अब देखिए माइनस ट्वेल्व को हम इस साइड भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। ठीक है, तो प्लस में हो जाएगा तो थ्री प्लस ट्वेल्व कितना हो जाएगा आपका, फिफ्टीन हो जाएगा। ठीक है, आंसर आपको क्या मिलेगा, minus three y equal to fifteen हो जाएगा। ठीक, फिफ्टीन हो जाएगा। अगर हम थ्री से डिवाइड करेंगे तो हमको आंसर क्या मिलेगा, माइनस फाइव मिलेगा। थ्री फाइव या फिफ्टीन होता है, तो y की वैल्यू क्या मिल जाएगी हमको, माइनस फाइव मिल जाएगी। एक्स वाई, अभी हम जो सेकेंड हमको यहाँ पर कॉलम दिया है उसमें हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हम लिख देंगे माइनस सिक्स, क्योंकि x की वैल्यू है और y की वैल्यू माइनस फाइव हो जाएगी। क्वेश्चन अब इसमें देखेंगे तो हमको दूसरे वाले कॉलम में दिया है, हमको y की वैल्यू वन दिया है। ठीक है, तो हम y की जगह वन को पुट करेंगे, तो y की जगह हम वन को रखेंगे तो माइनस थ्री इंटू वन क्या हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा। Two x minus three equal to three. अब माइनस थ्री को इस साइड ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, तो two x equal to six हो जाएगा। तो x इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारा, सिक्स अपान टू, थ्री आ जाएगा। तो हम x की जगह पे क्या रख देंगे, दूसरे वाले कॉलम में थ्री रख देंगे और यहाँ पर हम लिख देंगे थ्री कॉमा वन। तो हमारा क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो जाएगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर टू में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में देखो दिया है बच्चों, मैं यहाँ पर आपको लिख के तो नहीं समझा पा रहा हूँ, लेकिन आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि दिलेल्या निश्चयकाची किंमत काढण्यासाठी कृती पूर्ण करा। हमको यहाँ पर कृति पूर्ण करने के लिए बोला जा रहा है। तो ये देखेंगे आप तो डिटरमाइन डिटर्मिनेंट मेथड से दिया हुआ है। इसमें हमको क्या करना है, वैल्यू सिर्फ पुट करना है, बाकी कुछ नहीं करना है। और आप लोगों ने इतनी बार प्रैक्टिस कर लिया है कि ये सब काम तो आप लोगों के लिए एकदम अब इजी लगता होगा। देखिए फर्स्ट हमको क्या दिया है, थ्री दिया है। तो फर्स्ट वाले ब्रैकेट फर्स्ट वाले कॉलम में हम क्या लिखेंगे, थ्री इंटू फाइव होता है, तो थ्री दिया है, हम यहाँ फाइव लिख देंगे, माइनस की साइन माइनस की जगह। अब हमको फोर दिया है, पहला वाला ब्रैकेट खाली रखा है, तो पहला वाले ब्रैकेट में हम क्या लिखेंगे, माइनस टू लिख देंगे, ठीक है, और इक्वल टू, ठीक है। अब देखिए आगे क्या होगा, आगे होगा कि थ्री को हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन हो जाएगा, और यहाँ माइनस टू को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस एट हो जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, इस कॉलम में हम लिख देंगे फिफ्टीन और माइनस एट हो जाएगा, ठीक है। माइनस एट को हम माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए फिफ्टीन तो हमारा प्लस में है, फिफ्टीन माइनस एट करेंगे तो सेवन आ जाएगा। तो आपका आंसर यहाँ पर क्या आएगा, सेवन आ जाएगा और आपकी आकृति पूर्ण हो जाएगी। तो क्वेश्चन नंबर टू आपका सिंपल तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। खालील समीकरणामध्ये एक्सची कीमत काढण्यासाठी कृती पूर्ण करा। हमको एक्स की वैल्यू बतानी है, ठीक है, एक्सची कीमत काढण्यासाठी, ठीक है। अब देखिए three x plus two y equal to हमको क्या दिया है, इलेवन दिया है। आगे हम क्या करेंगे, two x plus three y equal to four दिया है, ठीक। हमको एक्स की वैल्यू चाहिए तो क्या करना होगा आपको कि यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए यहाँ पर हमको समीकरण दिया है, सार, सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं। एक्स की वैल्यू चाहिए तो हमको किसको एलिमिनेट करना होगा, वाई को एलिमिनेट करना होगा, ठीक है। वाई को एलिमिनेट करने के लिए क्या होगा कि पहले वाले समीकरण में टू वाई दिया है और यहाँ थ्री वाई दिया है। अब टू थ्री जा सिक्स होता है और थ्री टू जा सिक्स होता है। अगर हम y को वैल्यू को सिक्स वाई और सिक्स वाई कंप्लीट कर दें तो हमारा काम हो जाएगा। तो फर्स्ट वाले समीकरण में हम क्या करें, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो फर्स्ट वाले बॉक्स में क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, और सेकेंड वाले बॉक्स में हमको टू लिखना होगा, टू से मल्टीप्लाई करने पर। आगे क्या होगा, आगे देखिए हमको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो three into three x plus two y equal to eleven दिया है। थ्री से मल्टीप्लाई करने पे नाइन एक्स, थ्री थ्री जा nine x plus six y equal to thirty three हो गया। सेकेंड वाले में हम टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, टू टू जा four x plus six y. अब यहाँ पर देखेंगे तो क्या हो जाएगा, हमारा दोनों प्लस प्लस में है तो हमको समीकरण थ्री से समीकरण फोर को क्या करना होगा, घटाना होगा, ठीक है। जब हमारा घटाने का काम होता है, सब सब्ट्रैक्शन होता है, तो क्या होता है, साइन चेंज हो जाता है। अब साइन चेंज हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा बच्चों नाइन एक्स और फोर एक्स है तो फोर एक्स के साथ माइनस की साइन आ जाएगी और सिक्स वाई के साथ भी माइनस और एट के साथ भी माइनस हो जाएगा। सिक्स वाई सिक्स वाई से कैंसिल हो जाएगा और नाइन में से फोर जाएगा, फाइव एक्स इक्वल टू यहाँ थर्टी थ्री में से एट जाएगा, ट्वेंटी फाइव बचेगा। ठीक, तो फाइव एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। X equal to twenty five upon five हो जाएगा, हमको आंसर क्या मिल जाएगा, फाइव मिल जाएगा। तो एक्स की वैल्यू हमको फाइव मिल जाएगी। ठीक है, तो इस तरह से इसको कंप्लीट करना था। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में हमको दिया है एक वैल्यू, देखिए हमको दिया गया है कि टू और जीरो ही two x plus three y equal to k या समीकरणासाठी उकल असेल तर एक हमको यहाँ के की वैल्यू बतानी है। देखिए क्वेश्चन आपको मराठी में दिया है तो मराठी के जगह आप इसको समझ सकते हैं कि वैल्यू आपसे क्या पूछ रहा है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ x की वैल्यू पूछ रहा है जो कि हमको, सॉरी के की वैल्यू पूछ रहा है जो कि x की वैल्यू और y की वैल्यू दी गई है। तो x और y की वैल्यू पुट कर देते हैं, हमको k की वैल्यू पता चल जाएगी। ठीक, तो टू और जीरो को हम पुट करते हैं तो क्या हो जाएगा हमारा x इक्वल टू हमको क्या पुट करना है, जीरो टू और y इक्वल टू जीरो। देखिए टू और x की जगह हम क्या रख देंगे, हमको ऑलरेडी x के लिए हमको टू दिया है तो टू इंटू टू हो जाएगा plus zero in three into zero equal to k. तो यहाँ पर टू टू जा फोर हो जाएगा और थ्री से हम जीरो को मल्टीप्लाई करेंगे तो zero ji four plus zero equal to k, तो के इक्वल टू क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर भी कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर भी हमारा फोर आ जाएगा। चलिए यहाँ हम कृति पूर्ण करेंगे। यहाँ हमको दिया है कि x minus two y equal to five और दिया है two x plus three y equal to ten समीकरण, तो y ची कीमत काढण्यासाठी कृति पूर्ण करा। देखिए इसके पहले हमने एक क्वेश्चन किया था तो उसमें x की वैल्यू पूछी गई थी, यहाँ हमको y की वैल्यू पूछी जा रही है। और यहाँ हमको क्या दिया है, डिटर्मिनेंट मेथड से करना है, क्रेमर के रूल से करना है। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। D इक्वल टू हम निकाल लेते हैं पहले, तो d इक्वल टू क्या होता है, d के लिए हमको c चाहिए, A one B one C one होता है। ठीक है, d की वैल्यू के लिए हमको क्या करना है, सी वन को इग्नोर करके चलना होता है, सी वन वाले पार्ट को। ठीक है, तो हमको x चाहिए, x मतलब ए वन बी वन की ज़रूरत है और ए टू बी टू की ज़रूरत है। तो x के साथ में कोई गिनती नहीं है तो इसका क्या आ जाएगा वन, और यहाँ x के साथ में टू है। ठीक है, सेकेंड वाले पार्ट में y के साथ में माइनस टू है और यहाँ पर y के साथ में थ्री है। तो फर्स्ट में आप d का देख सकते हैं, सिंपल सा दिया है, ये सारी चीज़ें आप लोगों ने किया है। तो वन को थ्री से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो थ्री हो गया, माइनस की साइन रहती है और माइनस टू इंटू टू करते हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा और माइनस की साइन पहले से है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। Three plus four equal to क्या हो जाएगा स्टूडेंट, सेवन हो जाएगा। तो हमको x की सॉरी d की वैल्यू सेवन मिल गई।
डी एक्स के लिए क्या करना है, डी एक्स के लिए हमको सी वन और बी, बी वन लेना है और सी टू और बी टू लेना है, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ देखिए फाइव वैल्यू है यहाँ सी वन की और टेन वैल्यू है सी टू की, तो हमने यहाँ पर लिखा और वाई की वैल्यू इस साइड में जो बी वन बी टू है पुट कर दिया, ठीक। फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ठीक, माइनस होगा, माइनस क्या होगा, minus two into ten, twenty होगा और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ माइनस और पहले से माइनस की साइन है, तो fifteen plus, twenty equal to thirty five आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू हमको क्या मिल जाएगी बच्चों, थर्टी फाइव मिल जाएगी। अब देखिए यहाँ डी वाई के लिए, डी वाई के लिए क्या हो रहा है, वन इंटू टेन, टेन होगा, फाइव टू जा ten, ten minus ten equal to zero. Y की वैल्यू क्या मिल गई, जीरो मिल गई। हमको एक्स और वाई की वैल्यू निकालने के लिए डी एक्स अपान डी और यहाँ पर होता है डी वाई अपान डी। तो एक्स के लिए थर्टी फाइव मिला है डी एक्स, तो थर्टी फाइव अपान क्या कर देंगे सेवन, तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, एक्स की वैल्यू हमको फाइव मिल जाएगी और D Y upon D Y की वैल्यू हमको जीरो मिल जाएगी। क्यों, क्योंकि D Y equal to zero है। तो इस तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव भी कंप्लीट हो जाएगा। चलिए दो नंबर के क्वेश्चन दिए हैं, question number two B part को हम कंप्लीट करते हैं, ठीक है। एक हमको कोण दिया है आणि त्याच्या कोटी कोन यांच्या मापातील फरक टेन असल्यास मोठ्या कोनाचे माप किती। अब देखिए हमको दो कोण बता रहा है, दो कोण के बारे में यहाँ कोटि कोण दिया है। कोटि कोण मतलब होता है कंप्लीमेंट्री एंगल, ठीक है। अगर इसको हम कंप्लीमेंट्री एंगल मानते हैं तो कंप्लीमेंट्री एंगल का मीनिंग क्या होता है कि दो एंगल को जोड़ने के बाद उसकी वैल्यू 90 डिग्री होनी चाहिए। तो अब एक एंगल को हम मान लेते हैं कि जो दोनों एंगल के बारे में बात की जा रही, एक एंगल को हम एक्स मान लेते हैं और दूसरे एंगल को वाई मान लेते हैं, ठीक है। तो आपका क्या आ जाएगा कि एक्स और वाई को जोड़ेंगे तो हमारा कंप्लीमेंट्री एंगल बनना चाहिए। कंप्लीमेंट्री कितना होगा, एक्स प्लस, देखिए मेरे साथ आप लोग अगर इसको प्रैक्टिस करते रहेंगे ना तो आपके लिए बहुत बहुत सिंपल तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको जो बोलते जा रहा हूँ बस वही पॉइंट आप लिखते जाइए। तो x प्लस वाई क्या हो जाएगा, एक एंगल हमारा x मान लेते हैं, दूसरा y, तो x plus y equal to ninety degree हो जाएगा। और आगे बोल रहा है कि इस पे दोनों का जो एंगल है ना उसमें डिफरेंट टेन डिग्री का है। तो x माइनस x मान लो बड़ा वाला एंगल है, y छोटा वाला है, तो x plus y equal to ninety और x minus y equal to ten हो जाएगा, ठीक है। अगर इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए x x दोनों साइड है तो दोनों पॉजिटिव में है और इधर एक तरफ y प्लस में है और एक तरफ माइनस में है, तो y को कैंसिल कीजिए, टू एक्स इक्वल टू आ जाएगा हंड्रेड डिग्री, तो x की वैल्यू क्या मिल जाएगी, फिफ्टी डिग्री मिल जाएगी, ठीक है। X की वैल्यू फिफ्टी डिग्री मिल गई तो x प्लस वाई हमने नाइन्टी डिग्री माना हुआ है, तो x की वैल्यू आप फिफ्टी रखिए, y की जगह y को ही रखिए, इक्वल टू नाइन्टी होगा। Y की वैल्यू हमको चाहिए तो y इक्वल टू क्या करना होगा, नाइन्टी माइनस फिफ्टी कर देंगे, फोर्टी डिग्री आपको y की वैल्यू पता चल जाएगी। तो आपको फर्स्ट एंगल मिल जाएगा x equal to fifty degree and y equal to forty degree मिल जाएगा, दोनों आपका आंसर राइट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हमको निश्चयाकांची कीमत काढ़ा हमको मराठी में दिया है, तो मराठी में अगर इंग्लिश में रहता तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता स्टूडेंट, लेकिन पेपर मराठी में आ गया है तो कोई दिक्कत नहीं, आपका आंसर राइट होना चाहिए, बस मीनिंग समझ लीजिए इसका। अब देखिए यहाँ हमको निश्चयांक से निकालना है, डिटर्मिनेंट मेथड से निकालना है, तो फोर इंटू थ्री कितना हो जाएगा बच्चों, ट्वेल्व हो जाएगा, और माइनस की साइन आएगी, माइनस वन इंटू वन को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन आएगा, और माइनस माइनस वन दोनों हमारा प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन, इसका क्या आ जाएगा डिटर्मिनेंट मेथड से, इसकी वैल्यू आ जाएगी थर्टीन। देखिए दो नंबर के क्वेश्चन में अगर इतना सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे तो इससे, इससे अच्छा मौका आपको नहीं मिल सकता एग्जाम के लिए, इससे अच्छा मौका हो ही नहीं सकता है। बस आपको सिर्फ थोड़ा सा आपको अपनी मेहनत को बढ़ा देना है, आप थोड़ा सा अगर अपने मेहनत को बढ़ा देंगे तो आप ninety percent, ninety five percent number ला सकते हैं, एकदम इजी तरीके में ला सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री के तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमको दिया है एक्स प्लस, देखिए y plus two x equal to nineteen दिया है, two x minus three y equal to minus three दिया है। हमको d की वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो d की वैल्यू बतानी है। अब देखिए d के लिए आपको क्या करना होगा, अगर d की वैल्यू बतानी है तो मान लीजिए d के लिए आपको यहाँ पर लिखना होगा, पहले तो आपको लिखना होगा टू एक्स प्लस वाई हो जाएगा, क्योंकि यहाँ जो y पहले दिया है इसको आप बाद में कर दीजिए, two x plus y equal to nineteen, और यहाँ हो जाएगा two x minus three y equal to minus three. हमको d की वैल्यू चाहिए तो आप न्यूमेरिक वैल्यू को भूल जाइए। इधर देखिए टू एक्स के साथ में क्या है, टू है, ठीक है, तो यहाँ हो जाएगा टू, और इस साइड में भी क्या हो जाएगा टू, और यहाँ आ जाएगा y की वैल्यू वन है और इस साइड में y की वैल्यू माइनस थ्री है। देखिए टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सिक्स हो जाएगा, और यहाँ टू वन जा टू, माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। तो माइनस सिक्स और माइनस टू क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारा माइनस एट हो जाएगा, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, माइनस एट आ जाएगा। तो इस तरह से इसको सॉल्व करना था। अब देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन चाहिए आपको, इतना सिंपल सिंपल क्वेश्चन दिया हुआ है। Two x minus y equal to two, x equal to three, then value of the y, y की वैल्यू पूछी जा रही है। देखिए two x minus y equal to two दिया है, तो हम x की वैल्यू थ्री रख देते हैं, तो क्या हो जाएगा टू इंटू थ्री और minus y equal to two दिया है, ठीक। माइनस वाई इक्वल टू क्या करेंगे, टू, और इसको सिक्स को इस साइड ले जाएंगे तो माइनस सिक्स हो जाएगा क्योंकि यहाँ प्लस में है, ठीक। तो minus y equal to minus four हो जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, y इक्वल टू क्या मिल जाएगा हमको, फोर मिल जाएगा। तो हमारा आंसर फोर मिल जाएगा यहाँ पर। आगे हमको क्या करना है, question number five. Question number five में देखिए हमको दिया है दो, यहाँ इसके ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। एक्स की वैल्यू क्या निकाला गया है, टू है, और वाई की वैल्यू माइनस फाइव दिया गया है। तो हमको यहाँ पर फोर्टीन दिया गया है कि two x minus k y equal to fourteen है, तो के की वैल्यू क्या होगी। बहुत सिंपल है, देखिए इसको आपको करना क्या है, यहाँ आपको टू एक्स तो टू इंटू क्या लिख देना है, टू लिखना है, और y के लिए हमको क्या लिखना है, माइनस के इंटू वाई की जगह आपका माइनस फाइव आ जाएगा और इक्वल टू फोर्टीन है, ठीक है। इक्वल टू फोर्टीन है, यहाँ पर दिया हुआ है जो कि टू टू या फोर हो जाएगा, माइनस यहाँ हो जाएगा के वाई माइनस के फाइव, ठीक है, और वो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, तो माइनस माइनस ये देखेंगे तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। के के पहले भी माइनस का साइन है, माइनस फाइव, ठीक है, तो प्लस हो जाएगा। अब देखिए प्लस के फाइव इक्वल टू क्या आ गया हमको, के फाइव इक्वल टू आ रहा है फोर्टीन, और ये फोर जाएगा इधर तो माइनस फोर हो जाएगा, equal to ten. K five, K five equal to ten, तो के इक्वल टू क्या हो जाएगा student, ten upon ten upon five हो जाएगा। तो के की वैल्यू हमको क्या मिल जाएगी, टू मिल जाएगी। तो बस इस तरह से इसको सॉल्व कर देना है। आगे चलिए, हमको क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिया है कि समीकरण a plus two b equal to seven, b equal to four है तो ए की कीमत बताइए, ठीक है। देखिए बी की वैल्यू दिया है, बी की वैल्यू पुट कर दीजिए जैसे अभी किए, a plus two into four कर देंगे, टू टू जा कितना हो, टू फोर जा एट हो जाएगा, ठीक है। A plus eight equal to seven, A equal to seven, और इधर प्लस वाले को अब इक्वल टू के इस साइड ले जाएंगे तो माइनस एट हो जाएगा, ठीक है। तो माइनस एट प्लस सेवन कितना हो जाएगा, minus one. A equal to क्या मिलेगा हमको, माइनस वन मिल जाएगा। तो इस तरह से इसको सॉल्व करना था। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में हमको दिया है कि x equal to two and y equal to minus one. Y की वैल्यू क्या दिया है हमको, माइनस वन दिया है, तो यहाँ पर हमको वैल्यू निकालनी है। अब देखिए x इक्वल टू टू, तो x की जगह टू रखेंगे तो क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर, और y की जगह माइनस वन हो जाएगा, ठीक। तो फोर माइनस वन कितना हो जाएगा थ्री, ठीक है, थ्री इक्वल टू थ्री, मतलब इसका क्या है x equal to two and y equal to minus one समीकरण का आंसर है जो कि राइट है। ठीक है, आगे देखिए हमको क्या दिया है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट, ए आणि वी वापरून कोणताही दोन समीकरण लिहा ज्याची उकल जीरो और वाई क्या आए टू आए। ठीक है, ए की वैल्यू हमको जीरो और वाई की वैल्यू टू लाने के लिए बोल रहा है। देखिए A plus, A plus two B अगर करें तो क्या हो जाएगा कि ए की वैल्यू अगर हम जीरो रखेंगे, ठीक है, तो टू बी, ठीक है, टू बी इक्वल टू क्या हो जाएगा यहाँ पर ए प्लस टू बी, देखिए ए लिखिए plus two B equal to आपका आंसर क्या आएगा जीरो, तो वाई इक्वल टू के वाई के जगह हम क्या रख देंगे टू रख देंगे तो हमको वैल्यू मिल रही है जीरो। ठीक है, और ए, ए प्लस फोर बी कर दीजिए तब भी आपको वैल्यू क्या मिलेगी वाई की वैल्यू टू मिल जाएगी। ठीक है, आपको y इक्वल टू टू दिखाना है और x इक्वल टू जीरो दिखाना है, तो आप वैल्यू पुट करके इसको भी अच्छे से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन हमको दिया है। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर नाइन में आप देखेंगे ध्यान से स्टूडेंट्स तो हमको दिया है fifty two x plus sixty five y equal to one eighty three है और दूसरा दिया है sixty five x plus fifty two y equal to one sixty eight. Then value of the x plus y की वैल्यू बताना है। देखिए हमको दोनों तरफ प्लस की साइन है तो हम एक बार इस समीकरण को जोड़ देते हैं, fifty two x plus sixty five y equal to one eighty three और उसके नीचे लिखेंगे sixty five x plus fifty two y. ठीक है, केवल क्या किया गया है वैल्यू इंटरनली चेंज किया गया है। ठीक है, इसको जोड़ेंगे तो आएगा छः पाँच दो पाँच सात हुआ, छः पाँच ग्यारह, एक सौ सत्रह एक्स आएगा, one one seven x plus one one seven, y आएगा इक्वल टू, इसको जोड़ेंगे तो आएगा थ्री और एट फाइव वन होगा और यहाँ फाइव हो जाएगा थ्री, थ्री फिफ्टी वन। ठीक है, वन वन सेवन से देखेंगे तो दोनों तरफ डिवाइड हो रहा है तो उससे डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा वन वन सेवन थ्री जा थ्री फिफ्टी वन होता है, तो एक्स प्लस वाई हमको क्या मिल जाएगा यहाँ थ्री मिल जाएगा। सिंपल सा आंसर है, आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टेन में हमको दिया है कि थ्री एंड माइनस टू हा बिंदु माइनस फाइव एम नहीं यहाँ five m minus three n equal to minus twenty one समीकरणच्या आलेखवर असले का सकारण लिहा। देखिए हमको ए एम की वैल्यू यहाँ पर थ्री बोल रहा है और एन की वैल्यू टू, अगर पुट करने पर वैल्यू क्या आ रही है दोनों तरफ इक्वल आ रही है, मतलब उस आलेख में ये लाइन पर पड़ रहा है, अदरवाइज नहीं पड़ रहा है, यही हमको प्रूफ करना है। तो फाइव इंटू थ्री करेंगे तो क्या मिलेगा बच्चों हमको फिफ्टीन मिलेगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन माइनस थ्री।
इंटू माइनस टू करेंगे तो क्या हो जाएगा, minus three minus two, three two जा सिक्स हो जाएगा, लेकिन क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। Fifteen plus six equal to twenty one equal to minus twenty one. तो क्या twenty one minus twenty one के बराबर है? नहीं है। तो हमारा इक्वेशन क्या है, ये इस इक्वेशन का पार्ट नहीं है, ऐसा हम इसका आंसर दिखा देंगे। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर टेन भी कंप्लीट हो गया। अब आगे क्वेश्चन नंबर थ्री है जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। बस आप प्रैक्टिस को जारी रखिए, जैसे मैंने बताया है मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसको बार-बार प्रैक्टिस कीजिए। सिर्फ दो बार अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया तो ये आपको लाइफ में कभी भूलने वाला नहीं है और आपको हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट आपका मार्क्स श्योर हो जाएगा। क्वेश्चन बैंक को आप हल्के में मत लीजिए, इसको पूरा का पूरा सॉल्व कर डालिए, इससे बाहर के क्वेश्चन आपको नहीं आएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।